दोस्तों आज की इस वीडियो में हम कॉन्फ्लिक्ट देखने वाले हैं फंडामेंटल राइट और डीपीएसपी के बीच में। हमने फंडामेंटल राइट और डीपीएसपी तक चीजों को देख रखा था। आज हम क्या करने वाले हैं, उसके बीच में कॉन्फ्लिक्ट को देखने वाले हैं। कॉन्फ्लिक्ट की बात करें तो यहां पर आपको सबसे पहले चंपक दोराई राजन केस को देखना होगा, ठीक है। तो इस केस में क्या हुआ है कि जो सुप्रीम कोर्ट है, इस केस में सुप्रीम कोर्ट ने यह बोला है कि अगर फंडामेंटल राइट और डीपीएसपी के बीच में अगर कोई कॉन्फ्लिक्ट होगा तो फंडामेंटल राइट वुड प्रिवेल, ठीक है। ये कहना है किसका, सुप्रीम कोर्ट का। यहां पर यह बता दिया गया है कि जो डीपीएसपी है वो सब्सिडियरी है किसके, फंडामेंटल राइट के। और दूसरा एक और बात इस केस में यह बोली गई थी कि जो फंडामेंटल राइट है, ठीक है, तो फंडामेंटल राइट को अमेंड किया जा सकता है by the parliament by enacting constitutional amendment act. यहां पर एक ट्विस्ट है। ट्विस्ट क्या है, तो ट्विस्ट यह है कि मान के चलो यहां पर यह बोल दिया गया है कि जो अगर डीपीएसपी वर्सेस फंडामेंटल राइट होगा तो फंडामेंटल राइट वुड प्रिवेल, ठीक है। लेकिन यहां पर एक चीज और बोल दी गई है कि अगर कोई कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट किया जाता है, ठीक है, और ये कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट किस लिए किया जा रहा है, ताकि कोई directive principle of state policy, कोई directive principle of state policy को अगर इंप्लीमेंट करना हो तो आप क्या कर सकते हो, फंडामेंटल राइट को अमेंड कर करके इसको इंप्लीमेंट करवा सकते हो। जैसे, जैसे एक एग्जांपल के तौर पर हम लोग देखते हैं, हमने देखा था कंसंट्रेशन ऑफ वेल्थ वाला देखा था एक directive principle of state policy, ठीक है, हमने कंसंट्रेशन ऑफ वेल्थ वाला देखा था। या अगर ये कंसंट्रेशन ऑफ वेल्थ वाला जो है डीपीएसपी है और इसमें यह कहा जा रहा है कि भाई जो वेल्थ होगा वो कॉन्सेंट्रेट नहीं होगा, नहीं होना चाहिए, ठीक है, तो ये वेल्थ किसके हाथ में कॉन्सेंट्रेटेड है, तो ये अमीर लोगों के हाथ में, कुछ चंद लोगों के हाथ में कॉन्सेंट्रेटेड है, रिच पीपल के पास इसका कॉन्सेंट्रेशन है। तो अब सरकार क्या कह सकती है, सरकार ये बोलेगी रिच पीपल को कि भाई तुम अपने, अपना जो जमीन है, अपनी जो प्रॉपर्टी है, अपना जो पैसा है, क्योंकि वेल्थ कहने का क्या मतलब है, कंसंट्रेशन ऑफ वेल्थ में क्या सिर्फ पैसा ही आता है, वेल्थ में तो भाई बहुत सारी चीजें आ जाती है, वेल्थ में तो बहुत सारी चीजें आ जाती है। वेल्थ में सबसे पहला क्या आएगा आपका, मनी ऑब्वियसली आएगा। मनी के बाद और आपका क्या आएगा, एक तो मनी आ गया, अपना सपना मनी मनी, दूसरा क्या आ गया, लैंड आ गया, ठीक है, कुछ प्रॉपर्टीज आ गए, बिल्डिंग विल्डिंग कुछ ऐसा, गोल्ड आ गया, इस तरह की चीजें वेल्थ आएंगी। अब यहां पर क्या है कि कंसंट्रेशन मना करने की बात की जा रही है कि भाई कंसंट्रेशन मत करो, है ना, कॉन्सेंट्रेट वेल्थ को मत करो, इस तरह की चीजें मत करो, ये मत करो, वो मत करो, ऐसा बोला जा रहा है। इन केस अगर ऐसा बोला जा रहा है और कहा जा रहा है अमीरों को कि भाई डीपीएसपी में ये चीज लिखी हुई है, है ना, डीपीएसपी में ये चीज लिखी हुई है। देखो यहां पर मैं पांच मिनट का टाइम लूंगा क्योंकि फिर पूरा मतलब एकदम स्किम करते हुए चलेंगे, क्योंकि कॉन्सेप्ट यही है जो अभी आप लोग कॉन्फ्लिक्ट पढ़ रहे हो ना फंडामेंटल राइट और डीपीएसपी के बीच में, उसमें कॉन्सेप्ट यही है, इनहेरेंट कॉन्सेप्ट यही है। होगा क्या कि इंपॉर्टेंस कभी फंडामेंटल राइट का ऊपर हो जाएगा, कभी डीपीएसपी का ऊपर हो जाएगा, और फाइनली कुछ एक्सेप्शंस के साथ फंडामेंटल राइट ऊपर आ जाएगा थर्टी नाइन बीसी के अलावा, ठीक है ना। तो ये सब हम लोग अभी देखेंगे, लेकिन कॉन्सेप्ट समझ लो, है ना। आप क्या करो, आप कॉन्सेप्ट समझ लो। तो यहां पर क्या है, वेल्थ है, वेल्थ है, वेल्थ के अंदर मनी, लैंड, ये सब, ये सारी चीजें आ रही है। अब यहां पर क्या है, कंसंट्रेशन ऑफ वेल्थ की बात है। कंसंट्रेशन ऑफ वेल्थ कहने का क्या मतलब है कि कुछ लोग अमीर हैं, है ना। ऑक्सफैम यही कहती है कि कुछ लोग अमीर हैं। इन केस क्या है, इन केस क्या है, अगर कंसंट्रेशन ऑफ वेल्थ की बात हो रही है, कंसंट्रेशन ऑफ वेल्थ की अगर बात हो रही है, तो यहां पर क्या हो रहा है कि सरकार अब ये बोलेगी कि भाई कंसंट्रेशन ऑफ वेल्थ आप लोग मत करो, क्योंकि डीपीएसपी में लिखा हुआ है, It has been mentioned in the DPSP कि we should prohibit the concentration of wealth or the wealth in the hands of fewer people. तो हम क्या करेंगे, उसको ये बोलेंगे अमीर लोगों को कि भाई तुम कंसंट्रेशन ऑफ वेल्थ मत करो, तुम चुपचाप अपने पैसे क्या करो, दे दो गरीबों को, तुम अपने पैसे गरीब। लेकिन अब रिच क्या बोलेंगे, भाई हम अपने कमाए हुए पैसे क्यों दें? तो सरकार बोलेगी ऐसा कुछ नहीं, सरकार छीन, छीन लेगी। सरकार क्या करेगी, लैंड सीजर किया था ना, लैंड सीलिंग की थी, अगर आपको याद होगा डोमिनेंट कास्ट का कॉन्सेप्ट निकला है, अगर आपने कभी एनसीईआरटी पढ़ी होगी, नहीं पढ़ी होगी या नहीं भी पढ़ी है तो यहां ये जान लो कि लैंड का रीडिस्ट्रीब्यूशन हुआ था, है ना, इंदिरा गांधी ने करवाया था, ठीक है। और नहीं भी आपको पता है तो ये जान लो प्राइवी पर्स खत्म किया था, जो शासकों को, जो पहले के जो रियासतें थी उनको जो प्रीवी पर्स दिया जाता था, इंदिरा गांधी ने उसको भी खत्म कर दिया था। वोट बैंक पॉलिटिक्स थी, जो भी है वो कहानी कभी और देख लेंगे। तो यहां पर क्या है, यहां पर लैंड की बात आती है, यहां पर इन सब सारी चीजों की बात यहां पर आती है, ये सब, ये सारी चीजें यहां पर होती है। अब देखो यहां पर क्या है, जो केस यहां पर ये बन रहा है, ये जो केस बनता है वो केस यहां पर ये बनता है कि भाई ये जो लैंड है, ये लैंड है, इंदिरा गांधी कह रही है कि ये जो लैंड है वो क्या है, वो तुम्हारे पास बहुत ज्यादा है, तुम क्या करो इसको पुअर में डिस्ट्रीब्यूट कर दो। और जबरदस्ती इंदिरा गांधी ने क्या किया, एक लैंड सीलिंग करके लॉ बना दिया। तो मान लो आपके, आप जमींदार परिवार से आ रहे हो तो आपकी जमीनें छीन करके मेरे जैसे गरीब आदमी को दे दी गई, है ना। अब इसमें क्या हुआ, फिर आपके जैसे जमींदारों ने क्या बोला कि भाई इंदिरा गांधी सरकार हमारे साथ गलत कर रही है, ऐसा नहीं होगा। ये लोग चले गए कहां पे, सुप्रीम कोर्ट, कह रहे हैं हमारा fundamental right, right to property violate हो रहा है, राइट टू प्रॉपर्टी हमारा फंडामेंटल राइट है वो वायलेट हो रहा है, ये हमारी जमीन है, हमारी प्रॉपर्टी है, इंदिरा गांधी इसको वायलेट कर रही है। अब इंदिरा गांधी इसको वायलेट कर रही है तो क्यों कर रही है, क्योंकि डीपीएसपी को, ठीक है, जो डीपीएसपी है आपका उसको हमको इंप्लीमेंट करना है। इंदिरा गांधी का ये है दिमाग, आपका ये दिमाग है कि भाई मेरे, मेरा ही क्यों लिया जा रहा है, अब आप लोग गए सुप्रीम कोर्ट के पास कि भाई सुप्रीम कोर्ट, अ, मे-, मेरी जो जमीन है वो इस मेरे जैसे आदमी को, हमें जो पॉलिटी पढ़ा रहा है उसको दे दी है, अब उससे छीन करके वापस हमें दे दो। तो कोर्ट का ये कहना है कि बात तो सही है, अगर फंडामेंटल राइट वर्सेस डीपीएसपी हो तो कौन जीतेगा? Fundamental right. तो आर्टिकल 31 विल विन 39 से, 31, अ, बहुत बड़ा है। तब सरकार को फिर ये वाला केस समझ में आया कि अमेंडमेंट तो हो सकता है, तो सरकार ने अमेंड करके इसको ही हटा दिया, 31 को ही हटा दिया, अब ले लो कर लो। फिर 37 के हिसाब से, आर्टिकल 37 था ना वो इंस्ट्रूमेंट वाला, तो आर्टिकल 37 के हिसाब से ये हो गया फिर काम, समझ रहे हो। तो जब आप 31 ही हटा दिया सरकार ने अमेंड करके, तो बात ही खत्म हो गई, फिर आप केस हार गए और मेरे जैसे आदमी अमीर हो गए फिर, ठीक है। और इसी से एक कॉन्सेप्ट निकल करके आया, concept of dominant caste. M N Srinivas जैसे एक, अ, मतलब थिंकर है, उन्होंने दिया है इस कॉन्सेप्ट को, भारत के थिंकर है, सोशियोलॉजिस्ट है। तो ये सारी जो चीजें हैं ये आपको समझनी जरूरी थी। अब यहां पर देखो ये, ये चीज होगी। फिर आता है गोलकनाथ केस। गोलकनाथ केस में ये बोला जाता है कि जो पार्लियामेंट है वो कोई फंडामेंटल राइट, ठीक है ना, नहीं ले सकती है। मतलब यहां पर यह कहना है कि इस तरीके से फंडा जो सैंक्रोसैंक्ट है, देखो यही सारी चीजें अभी जो पढ़ाई है वही ऊपर नीचे होगी और ज्यादा कुछ नहीं होगा। तो ये नहीं ले सकती है, यही सब बात है गोलकनाथ केस में ये बोल दिया गया है। उसके बाद फिर कहा गया है कि पार्लियामेंट जो है वो सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट पर रिएक्ट करती है और फिर क्या करती है, 24 और 25वें संशोधन से, ठीक है, 24 और 25वें संश-, अ, संशोधन से यह हो जाता है कि जो पार्लियामेंट है, स्टेट लेजिस्लेचर नहीं है, पार्लियामेंट है, वो अब्रिज कर सकती है फंडामेंटल राइट को, ठीक है ना। जो अब्रिजमेंट है वो फंडामेंटल राइट का हो सकता है कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट से। लेकिन फिर यहां पर क्या होता है कि आर्टिकल 31 सी, हमने एबीसी फंडामेंटल राइट में देख रखा है, उसी का आर्टिकल सी ये कहता है कि अगर कोई सोशलिस्टिक डायरेक्टिव प्रिंसिपल, अ, जो है, जो कि बी और सी में स्पेसिफाइड है, ठीक है, उसको आर्टिकल 14 और 19 के तहत आप चैलेंज नहीं कर सकते हो, ठीक है ना, आप 14 और 19 के तहत चैलेंज नहीं कर सकते हो, ये कहा गया। पहले क्या कहा गया भाई कि जो एफआर है it will be greater than DPSP. फिर कहा गया कि अमेंडमेंट के थ्रू आप ये चीज कर सकते हो। फिर सरकार ने गोलकनाथ केस में बोला कि भाई ऐसा कुछ नहीं होगा, ऐसा कुछ नहीं किया जा सकता। फिर सरकार ने एक अमेंडमेंट कर दिया, अमेंडमेंट तो कर ही सकती है ना, तो सरकार ने एक अमेंडमेंट कर दिया कि 39 बी सी जहां पर आ रहा है वहां पर आप कोर्ट में 14 और 19 का हवाला नहीं दे सकते हो, ये कह दिया। एक प्रोविजन ये लगाया, दूसरा प्रोविजन क्या लगा दिया, दूसरा प्रोविजन ये लगा दिया कि अगर सरकार ऐसा कुछ कर रही है, ठीक है ना, अगर कोई, अ, पॉलिसी के इफेक्ट के लिए सरकार इस तरह का कुछ ऐसा सीन कर रही है, तब क्या होगा कि इस सरकार क्वेश्चनेबल नहीं होगी, मतलब जुडिशियल रिव्यू नहीं होगा सरकार का।
सरकार कुछ भी करे, लॉ से कुछ भी बना दे। जैसे हम लोग जब आर्टिकल 21 पढ़ रहे थे तो पहला हमने पढ़ा था ना कि भाई अगर प्रोसीजर एस्टेब्लिश बाय लॉ में क्या था कि अगर लॉ कहता है कि आपकी जान ले लेनी चाहिए तो आप सरकार के पास ये जाकर के नहीं कह सकते कि मेरी जान ले रही है, मेरे को आर्टिकल 21 मिला हुआ है, ये नहीं कह सकते। Why? Because that procedure has been established by law. फिर मेनका गांधी केस में उसको उल्टा किया गया कि नहीं भाई, प्रोसीजर एस्टेब्लिश बाय लॉ नहीं होगा, ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ होगा। अगर आपको याद है तो इतनी याद, ये कॉन्सेप्ट आपको पता होना चाहिए। उसके बाद यहां पर क्या है कि ये सारी बातें हैं, इ-, इ-, इन सब में कह दिया कि जुडिशियल रिव्यू नहीं होगा, सरकार बोल ही नहीं सकता, सरकार बोली, अ, सॉरी कोर्ट बोल ही नहीं सकता, कोर्ट कुछ कर ही नहीं सकता, को-, सरकार क्वेश्चनेबल है ही नहीं, सरकार रिस्पॉन्सिबल है ही नहीं। तो केशवानंद भारती केस हुआ, बेसिक स्ट्रक्चर डॉक्ट्रिन इसी केस से निकला है, वो अभी हम लोग देखेंगे। तो उसमें यह कह दिया कि पहला, कोर्ट ने यह कहा कि चलो पहला वाला तो ठीक है, ये बीसी वाला तो ठीक है, लेकिन ये ठीक नहीं है भाई, है ना, बीसी वाला तो ठीक है लेकिन ये ठीक नहीं है भाई, ऐसा नहीं होना चाहिए, है ना। ये वाली बात, ये सब कुछ यहां पर आपको देखने को मिलेगा। उसके बाद क्या कहा जा रहा है, इन केशवानंद भारती केस, जो सुप्रीम कोर्ट है, ठीक है, केशवानंद भारती केस में जो सुप्रीम कोर्ट है, तो उन्होंने क्या डिक्लेयर किया है, जो second provision of article 31 C as unconstitutional, जो ये वाला जो प्रोविजन है उसको अनकॉन्स्टिट्यूशनल डिक्लेयर यहां पर कर दिया जाता है। अब दूसरा क्या होता है कि फोर्टी सेकेंड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट, चार प्लस दो छह, क्या बोल रहा हूं समझ ही रहे होंगे। तो यहां पर क्या हुआ, फोर्टी सेकेंड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट 1976 में यह होता है कि जो आर्टिकल इकतीस सी है, ठीक है ना, वो उसमें, उसमें यह बोला जाता है कि जो लीगल प्राइमेसी और सुप्रीमेसी है डीपीएसपी का आर्टिकल 14, 19, 31 से, वो उसको बढ़ा दिया जाएगा, ठीक है ना। लेकिन फिर से बढ़ा देने का क्या मतलब है, ऐसा कह दिया गया कि इसके अंदर कोई भी लॉ आ जाएगा, कुछ नहीं किया जाएगा, ऐसा वैसा, ये सब बातें यहां पर चल रही थी। फिर मिनर्वा मिल्स केस आता है, मतलब यहां पर यह सरकार कह रही है कि DPSP would be greater than FR. फिर कोर्ट यहां पर आकर के बोल रही है मिनर्वा मिल्स केस में कि जो डीपीएसपी है, ऐसा नहीं है कि आप कोई भी लॉ को, किसी भी लॉ को किसी भी कीमत पे कैसे भी कर करके आप फंडामेंटल राइट सिटीजन्स का आप हनन कर सकते हो। इंदिरा गांधी ने मतलब क्या बताऊं, मतलब नाच करवा दिया था ऑपोजिशन का, उनके खिलाफ बोलने वालों का, मतलब आप समझ रहे हो एकदम नंगा नाच होता था वहां पे, मतलब एकदम हालत बद से बदतर हो चुकी थी ऐसी इस केस में। तो यहां इंदिरा गांधी के टाइम पे जब उन्होंने इमरजेंसी लागू की थी, तो अब आप कमेंट बॉक्स में बताना इमरजेंसी का प्रोविजन कहां से लिया गया है, इमरजेंसी का जो प्रोविजन है आपने कहां से लिया है, आप उसके बारे में बताना। तो मिनर्वा में हाउएवर दिस, अब ये जो एक्सटेंशन है इसको अनकॉन्स्टिट्यूशनल और इनवैलिड डिक्लेयर कर दिया जाता है मिनर्वा मिल्स केस में। अब यहां पर यह कहा जाता है कि जो 14 और 19 वाला है, ठीक है, जो अगर आप थर्टी नाइन बीसी, अगर आप थर्टी नाइन बीसी को इंप्लीमेंट करने के लिए 14 और 19 दे रहे हो तब तो ठीक है, इसके अलावा करोगे तो अनकॉन्स्टिट्यूशनल होगा। और दूसरा 31 तो फंडामेंटल राइट फिर बचा ही नहीं, है ना, ये तो बचा ही। तो फिर क्या किया, इसको छोड़ दिया एज इट इज। उसके बाद बोल रहा है इन मिनर्वा मिल्स केस, ठीक है, मिनर्वा मिल्स केस में क्या होता है, जो सुप्रीम कोर्ट है वो क्या बोलता है, उनका ये कहना होता है कि जो the Supreme Court also held that Indian constitution is founded on the bedrock of the balance of the fundamental right in DPSP. ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आपसे पूछ लेगा किस केस में ये बोला है कि ये बेडरॉक है इन दोनों के बीच का। बेडरॉक कहने का मतलब वो बैलेंस की बात की गई है यहाँ पे। इंप्लीमेंटेशन कहाँ कहाँ हुआ है, देखो इंप्लीमेंटेशन को फिर आप नेगेशन के थ्रू सॉल्व कर सकते हो। आपको क्या करना है, आपके सामने कोई स्टेटमेंट होगी, अब मैंने आपको डीपीएसपी याद करवा रखा है, मैंने क्या करवा रखा है, I, I have, I, I let you, uh, memorise this particular DPSP. तो आपको क्या करना है, अगर कोई भी ऐसा प्रोविजन, कोई भी ऐसा एग्जाम्पल, कोई भी ऐसी एक्टिविटी दी हुई है, कोई भी, कोई भी ऐसा लॉ, कानून, एग्जाम, ये सब अगर कुछ भी ऐसा दिया हुआ है, कुछ भी अगर ऐसा दिया हुआ है, तो आपको, आपको सिंपल क्या करना है, वहां पर उसको कोरिलेट करना है कि वो चीज डीपीएसपी में आ रही है या नहीं आ रही है, है ना, वो चीज डीपीएसपी में आ रही है या नहीं आ रही है, ये वाली बात आपको वहां पर ये देखनी है, ये बताना है, ये सब सारी चीजें आपको वहां पर करना है। तो ये सब कुछ वहां पर होगा और उसको देख लेना, अगर ये डीपीएसपी के साथ मिलता है तो ठीक है, नहीं मिलता तो आप आगे बढ़ते चले जाना। ये है डायरेक्टिव्स आउटसाइड पार्ट 4। तो claims of S C S T to the services, अगर फंडामेंटल राइट की वीडियो आपने देखी होगी, ठीक है, तो मैंने आपको रिजर्वेशन की बात बताई है, तो उसको थोड़ा ध्यान से देखना। मदर टंग में instructions, it is not in DPSP but it is, ये जो तीनों हैं ये सर्टेन काइंड ऑफ डायरेक्टिव्स हैं, तो यहां पर आप देखना, ये आपको याद रखना, इसको भूलना मत, क्योंकि ये क्या करेंगे ना, इसी डायरेक्टिव में से किसी एक को उठा करके डीपीएसपी में डालेंगे और बोलेंगे पहचानो कौन सा डीपीएसपी है कौन सा नहीं है। ध्यान रखना इस बात को। देखो अगर यही कुछ समय पहले की बात होती, 2018 के पहले अगर हम लोग पेपर दे रहे होते, तो हम फिर आपको यही बोलते कि भाई बस इसी तीनों को याद कर लो और कुछ याद मत करो। अभी मैंने आपको क्या बोला कि डीपीएसपी का एक एक प्रोविजन याद करो, एक एक आर्टिकल याद करो, ये आई टोल्ड यू, है ना। और मैंने वहां पर आपको एक एक चीज याद करवाई है, एक एक चीज याद करवाई है, करवाई है, ठीक है। अगर 2018 के पहले का होता ना तो मैं बोलता कि बस यही तीन याद कर लो, ये तीन याद कर लो, ये तीन याद करो, और याद करने में कुछ है नहीं इसमें। यहां पर देखो मदर टंग की बात हो रही है, टंग मतलब जीभ, मदर मतलब मम्मी, तो अब सोच लो मदर टंग मतलब क्या होगा। उसके बाद यहां पर हिंदी, है ना, ये दोनों 2.2 और 0.3 जो है वो डील कर रहा है किससे, लैंग्वेज से।
है ना, वो डील किससे कर रहा है, वो लैंग्वेज से। यहाँ पर claims of SC and STs आपको याद रखना होगा, ठीक है। कॉन्सिक्वेंशियल सीनियरिटी की बात मैंने आपसे की थी, खैर यहाँ पर उस चीज का कोई रिलेशन नहीं है, पर मैं आपको ये बता रहा हूं कि in fundamental right I taught you about, uh, consequential seniority, so you should have a certain sort of clarity in your mind कि भाई किस तरीके से क्या-क्या कैसे होता है। तो ये सब बात है। तो यहाँ पर claims of SC and STs to services की बात यहाँ पर हो रही है, तीनों याद कर लो और याद करने के बाद मजे करो। क्यों क्यों ऐसा बोलता था? क्योंकि 18 के पहले जो क्वेश्चन होते थे वो ऐसे कहते थे कि आइडेंटिफाई इसमें से कौन सा डीपीएसपी है, बस यही, और उसमें से कहीं ना कहीं यही तीनों में से कोई एक ऑप्शन होता था। अगर आपको ये तीनों पता, एलिमिनेट करो, आंसर आ जाएगा, ये होता था। लेकिन अब क्या पूछ दे रहे हैं कि सोशलिस्टिक डीपीएसपी कौन सा है, है ना। अब आपसे ये पूछ दे रहे हैं कि, अ, अब लेजिस्लेटिव और एग्जीक्यूटिव का सेपरेशन होना चाहिए, वो कौन से आर्टिकल में या वो कहां लिखा हुआ है, सेवेंथ शेड्यूल में, डीपीएसपी में, फंडामेंटल राइट में, ड्यूटीज में, इस टाइप के क्वेश्चन पूछ रहे हैं। तो यू शुड नो, आपको होना चाहिए पता। और अगर आपने क्वेश्चन वाली सीरीज अगर आपने फॉलो की होगी तो आपको ये पता रहा होगा, पता चला भी होगा कि भाई, अ, एग्जैक्ट क्वेश्चन पूछा जा रहा है वहां से। अब हम लोग आते हैं कहां पर, फंडामेंटल ड्यूटीज पर, ठीक है। Now we will talk about fundamental duties. तो फंडामेंटल ड्यूटीज की जब हम बात करेंगे तो यहाँ पर यूएसएसआर की बात है, है ना, ये यूएसएसआर की बात है। तो यूएसएसआर का क्या कहना है यहाँ पर कि फंडामेंटल ड्यूटीज जो है वो डेराइव हुई है यूएसएसआर से, है ना। फंडामेंटल ड्यूटीज जो है वो डेराइव हुई है यूएसएसआर से। यहाँ पे स्वर्ण सिंह कमेटी की बात हो रही है, स्वर्ण सिंह कमेटी का रिकमेंडेशंस यहाँ पे दिया गया है, उसकी यहाँ पर बात हो रही है। तो अब उन्होंने क्या रिकमेंडेशन दिया है वो अपने काम का नहीं है, लेकिन फिर भी जान लो क्या था। अगर स्वर्ण सिंह कमेटी के रिकमेंडेशन को आपको एमसीक्यू में टिक करना होगा तो देखना कहां पर कंपल्शन की बात हो रही है, है ना। आप ये देखना कि भाई कहां पर कंपल्शन की बात हो रही है। जैसे, जैसे देखो, directive principle of state policy क्या है कि सरकार करवा सकती है, है ना, सरकार करवा सकती है, वो भी सरकार करवा सकती है, कहने का मतलब कि सरकार उसको फोर्सफुली इंप्लीमेंट करवा सकती है, वो भी कब, बस 39 बीसी में, है ना, वो भी 39 बीसी में। अगर मान के चलो प्रियम्बल में, directive principle of state policy में या फंडामेंटल ड्यूटीज में अगर ये बोला गया है, ये बोला गया है कि कंसंट्रेशन ऑफ वेल्थ नहीं होना चाहिए, तो आप इसको ले जाकर के कोर्ट में नहीं डाल सकते हो कि जो मेरे बगल वाला है वो करोड़ों का मालिक है और मैं फटीचर हूं, तो मेरे को करोड़ों में से कम से कम लाख रुपए तो दिलवाओ। ये आप, आप कोर्ट में जाकर के केस नहीं ठोक सकते उसके ऊपर, और ये नहीं बोलोगे कि संविधान में लिखा हुआ है, है ना। यू कांट से दिस, आप ऐसा नहीं कह सकते। क्यों? क्योंकि चाहे वो प्रियम्बल हो, चाहे ड्यूटीज हो, चाहे डीपीएसपी हो, ये जस्टिसिएबल ही नहीं है, है ना, ये जस्टी ये जस्टिसिएबल ही नहीं है, ये जस्टिसिएबल ही नहीं है। तो यहाँ पर ये सारी बातें हैं, इन सबको, ये इन सबको आप कहिएगा तो आपको समझ में आ जाएगा। तो अब यहाँ पर क्या होता है, स्वर्ण सिंह कमेटी के रिकमेंडेशन को नहीं माना गया, क्यों? क्योंकि ये कंपल्शन की बात करता है, कहता है होना ही चाहिए, अगर नहीं हो रहा है तो पनिश करो। मतलब कि अगर आपका पड़ोसी करोड़ों रुपया कमा रहा है और डीपीएस या फंडामेंटल ड्यूटी में लिखा हुआ है, इनके छोड़ो फंडामेंटल ड्यूटी, डीपीएसपी में लिखा हुआ है ना कंसंट्रेशन ऑफ वेल्थ नहीं होना चाहिए, तो आपने केस कर दिया अपने पड़ोसी पर कि भाई वो एक करोड़ कमा रहा है, मैं तो फटीचर हूं, तो मेरे को पैसा दे दो क्योंकि डीपीएसपी में लिखा है। कोर्ट क्या बोलेगी कि हट, नहीं होता, डीपीएसपी जस्टिसेबल नहीं है। स्वर्ण सिंह कमेटी क्या कहती है कि फंडामेंटल राइट्स को जस्टिसेबल बना दो, मतलब इन केस अगर फंडामेंटल सॉरी फंडामेंटल ड्यूटी को आप जस्टिसेबल बना, मतलब इन केस अगर फंडामेंटल ड्यूटी में कुछ ऐसे प्रोविजन है और आप कोर्ट में कोर्ट पे जा रहे हो कि भाई उसको सजा दे दो, उसने नेशनल एंथम की रिस्पेक्ट नहीं की, तो कोर्ट को सजा देना पड़ेगा, है ना, कोर्ट को सजा देना पड़ेगा। ये जब, एकदम ये कंपल्शन है फंडामेंटल ड्यूटी में, इसको इंप्लीमेंट नहीं किया है भारत में, लेकिन ध्यान इसीलिए ये याद करने की भी यार इसको पढ़ने की जरूरत नहीं है, पर ठीक है फिर भी। तो जो पार्लियामेंट है वो क्या प्रोवाइड कर सकता है, imposition of such penalty and punishment, ठीक है, कब कि जब आप रिफ्यूज कर दो फंडामेंटल ड्यूटी को फॉलो करने में। No law imposing such penalty penalty और punishment shall be called in the question in any court on the ground of infringement of fundamental rights. In infringement of fundamental rights मतलब कि यहां पर सीधा सीधा आपको देखो कंपल्शन कहां कहां आपको मिल रहा है, पेनाल्टी पनिशमेंट। पेनाल्टी पनिशमेंट तो तभी मिलेगा ना जब आप कंपल्शन होगा। आप अगर आर्टिकल आप किसी के साथ छुआछूत कर दो, देखो पनिशमेंट मिल जाएगी आपको। लेकिन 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 डीपीएसपी में क्या कहा गया है, डीपीएसपी में कहा गया है कि आप मतलब मैनेजमेंट में कहा गया है ना, आर्टिकल 47 कहा गया है कि मैनेजमेंट में आप वर्कर्स को, वर्कर्स का रोल, वर्कर्स की पार्टिसिपेशन को इंप्रूव करो। आप अपनी कंपनी खड़ा करो, नहीं करो वर्कर की पार्टिसिपेशन इंप्रूव अपने कंपनी के मैनेजमेंट में, आप पर कोई केस नहीं होगा। लेकिन वही वर्कर्स के साथ छुआछूत कर दो, हो जाएगा। आप वर्कर के साथ फोर्स लेबर करवा दो, हो जाएगा। समझ रहे हो क्यों? क्योंकि पहला दो जो मैंने फोर्स लेबर और ये जो बोला फंडामेंटल राइट है। तो यहां पर भी देखो पेनल्टी पनिशमेंट तो तभी होगी ना भाई जब कंपल्शन होगा। तो यहां पर भी देखो स्वर्ण सिंह में पेनल्टी पनिशमेंट, पेनल्टी पनिशमेंट किसी भी बेसिस पर हो। अब बेसिस वही होगा कि तुम अगर नहीं करोगे तो ऐसा ऐसा कुछ होगा। टैक्सेस है ना, कि टैक्स भी फंडामेंटल ड्यूटी होनी चाहिए किसकी, सिटीजन की। अब यहां पर क्या है, list of fundamental duties, list of fundamental duties. तो यहां पर लिस्ट ऑफ फंडामेंटल ड्यूटीज में क्या क्या है, देखो यहां पर इसको याद करना इंपॉर्टेंट है क्योंकि पहचानने दे देगा, और ये लगते हैं सब सिमिलर ही, और पहचानने ऐसा नहीं देगा कि तीन दे दिया कुछ भी, और डीपीएसपी के कुछ प्रोविजन दे देगा, फंडामेंटल राइट के कुछ प्रोविजन दे देगा, और फंडामेंटल ड्यूटी के कुछ प्रोविजन दे देगा, और क्वेश्चन आपका रहेगा कि पहचानो, अब पहचानो कुछ भी कि फंडामेंटल राइट कौन से हैं, या नहीं तो फंडामेंटल ड्यूटी कौन से है, या तो डीपीएसपी कौन सा है, ये आपको बोल देगा वहां पर। तो यहाँ पर इसलिए हमेशा ध्यान रखना इस बात का। अब उसके बाद देखो यहाँ पर क्या आ रहा है, यहाँ पर जो सिंपल सी चीज बन रही है, सिंपल सी चीज जो बैठ रही है वो ये हो रहा है कि to abide by the constitution, constitution के साथ आपको अबाइड करना है, आपको cherish and follow noble ideals किसका, जो नेशनल स्ट्रगल के हैं, सोवरेंटी की बात यहाँ पर हो रही है, कंट्री के डिफेंडेंट और नेशनल सर्विस को वो करने की बात हो रही है, हार्मोनी, हार्मोनी को प्रमोट करने की बात हो रही है, ठीक है, कंपोजिट कल्चर को प्रिजर्व करने की यहाँ पर बात हो रही है। उसके बाद protect and improve the natural environment including a forest, lakes, river, इसकी बात हो रही है। साइंटिफिक टेम्पर की बात यहाँ पर हो रही है, ठीक है, पब्लिक प्रॉपर्टी की बात यहाँ पर हो रही है, ठीक है, ये सब की बात यहाँ पर हो रही है। हायर लेवल ऑफ एजुकेशन की बात यहाँ पर हो रही है, ठीक है ना, मतलब कि डेवलपमेंट की बात हो रही है एक्चुअली, नॉट एजुकेशन की बात। यहाँ एजुकेशन की बात हो रही है, 6 से 14 साल की बात यहाँ पर हो रही है, जो कि 86th कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट 2002 से आया है। एजुकेशन तीनों जगह है, एफआर में भी है एजुकेशन, डीपीएसपी में भी है एजुकेशन, एफडी में भी है एजुकेशन। अंतर क्या है कमेंट बॉक्स में जरा बताना। किसी दो में तो सेम है, किसी एक में सेम कहने का मतलब अब ये मत कहना कि इसमें जो है वो जस्टिसिएबल है, इन दोनों में जस्टिसिएबल नहीं, वो नहीं, वो तो है ही, उसके अलावा कोर क्या है वो बताना कमेंट बॉक्स में। अंतर है, किसी एक में 0 से 6 है, इसमें 6 से 14 है, और दूसरे में भी, और किसी एक में 6 से 14 है, किसमें है ये बताना कमेंट बॉक्स में, ठीक है। ये मैंने आपको बताया है, पढ़ाया है, इस तरीके से सेग्रीगेट करके नहीं पढ़ाया कि क्या क्या अंतर है, पर ये अंतर ढूंढना आपका काम है। फीचर क्या है, तो ये मोरल और सिविक ड्यूटीज दोनों है, है ना, मोरल भी है और सिविक ड्यूटीज भी है। They refer to such values, they refer to such value which have been part of Indian tradition, मतलब कल्चर का पार्ट रहा है वो कहीं ना कहीं हमारे उससे, ठीक है। अब ये जो फंडा, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि जो फंडामेंटल ड्यूटीज है वो सिटीजन तक ही कंफाइंड है, फॉरेनर तक वो एक्सटेंड नहीं हो रही है, नॉन जस्टिसिएबल है, ये भी हमने यहाँ पर बात की है। लेकिन पार्लियामेंट इसको एनफोर्स कर सकती है विथ सूटेबल लेजिस्लेशन। लेकिन फिर वही बात कि आपका फंडामेंटल राइट वायलेट नहीं किया जा सकता है इसके वजह से, आपको फांसी की सजा नहीं दी जा सकती है क्योंकि वो आर्टिकल 21 है, और अ, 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 अगर आपने नेशनल फ्लैग की रेस्पेक्ट नहीं की, जो कि फंडामेंटल ड्यूटी 51 ए में आ रहा है, आपने तो आपको फांसी की सजा नहीं होनी चाहिए, ठीक है, वो आपका फंडामेंटल राइट है आर्टिकल 21। तो इस वजह से फंडामेंटल ड्यूटीज का क्या है क्रिटिसिज्म, तो एग्जॉस्टिव की बात यहां पर हो रही है। अब यहाँ पर वेग, एम्बिगुअस, डिफिकल्ट, यहाँ पर इन सब की बात हो रही है, ये आप देख लीजिएगा, कुछ बहुत ज्यादा टफ यहाँ पर ये नहीं है। और सिग्निफिकेंस इसका क्या है कि भाई वही जो डीपीएसपी का सिग्निफिकेंस है वही इसका सिग्निफिकेंस है, ऐसा कुछ भी कोई बहुत वो चीज नहीं है यहाँ पर। अब यहाँ पर देखो वर्मा कमेटी के कुछ ऑब्जर्वेशन है रिगार्डिंग फंडामेंटल ड्यूटीज, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है देखो, इसमें सेम और डिफरेंस की बात यहाँ पर हो रही है। देखो यहाँ मैंने लिख भी रखा है सेम, तो सेम कहने का क्या मतलब कि ये आर्टिकल 51 ए में भी है और ये वर्मा कमेटी के रिकमेंडेशन में भी है, ये कहने का मतलब है मेरा।
है ना। तो यहाँ पर यह है कि अब दंगा करवाओगे, वर्मा कमेटी के रिकमेंडेशन में यह है कि अगर दंगा करवाओगे तब भी गड़बड़ होगी। दंगा कहने का मतलब रिलीजन के बेसिस पर आप क्या करो, एनिमिटी प्रोड्यूस कर दो, तो वो सब सारी चीजें हैं। अब यहाँ पर प्रोटेक्शन क्या है, तो सिविल राइट का प्रोटेक्शन है यहाँ पर, आ, मतलब protection of civil right act की बात यहाँ पर हो रही है। अब जो आईपीसी है वो declares the imputation and assertion, जो नेशनल इंटीग्रेशन और पनिश मतलब पनिशेबल ऑफेंस की बात यहाँ पर की जा रही है। कम्युनल ऑर्गेनाइजेशन की बात यहाँ पर हो रही है, रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल एक्ट की बात यहाँ पर हो रही है। ये भी आपको देखने को, ये और ये फंडामेंटल ड्यूटीज में आपको देखने को मिल जाएगा, ठीक है। जो चेरिश बोला गया है ना वहां पर, यहाँ पर कहाँ गया, सोवरेंटी डिफेंड सेक्शन कल्चर, ये देखो फॉरेस्ट वाला, वाइल्ड लाइफ वाला, तो ये दोनों भी आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। तो ये सारी चीजें हैं, इसको देख लेना। अमेंडमेंट की बात करते हैं, ये काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट चैप्टर है, इसको तो मैं ये बोलूंगा कि इसको बहुत अच्छे से पढ़ना इसको, है ना। ये काफी, ये बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है, ये बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है और इसको अच्छे से पढ़ने की कोशिश करना। और यहाँ पर देखो भाई, सिंपल सी बात है, अमेंडमेंट जो है कहाँ से, मतलब कि अपना अमेंडमेंट क्या करता है, अमेंडमेंट का क्या मतलब होता है, संशोधन का क्या मतलब होता है। जैसे मान के चलो कि आपकी आदत है टाइम पास करने की, तो आपकी आदत में कुछ अमेंडमेंट कर दिया जाए, आपके जीन में कुछ बदलाव ला दिया जाए, आपके जीन के अंदर उसैन बोल्ट का जीन डाल दिया जाए, जीन थेरेपी से करते हैं ना, अभी तो कर रहे हैं। अभी तो खैर अमेरिका में एक ऐसा वो आ रहा है कि जिससे मुर्दों को जिंदा किया जाएगा, है ना, जिससे क्या किया जाएगा, मुर्दों को जिंदा किया जाएगा। तो यहाँ पर ये अमेंडमेंट की बात यहाँ पर हो रही है, यहाँ पर अमेंड की बात यहाँ पर की जा रही है। तो अमेंड का क्या मतलब है, अगर उसैन बोल्ट का जीन आपके अंदर डाल दिया गया तो आपके जीन को अमेंड कर दिया गया, चेंज कर दिया गया। अब आप क्या करोगे, आपको बिना प्रैक्टिस किए हुए आप दौड़ने लग जाओगे। क्रिस्पर कैस नाइन करके एक टेक्नोलॉजी है, क्रिस्पर कैस नाइन, ध्यान रखना, वो जीन को चेंज करता है। आपको अगर गोरा बच्चा चाहिए तो गोरा जीन डाल देगा, आपको जैसा बच्चा चाहिए, आपको चाहिए विराट कोहली जैसी आंखें हो तो वैसा जीन बना करके वैसा। अब जीन भी विराट कोहली के शरीर से जीन नहीं लेगा, उस जीन को डेवलप किया जाएगा लेबोरेटरी में, समझे, वो चीज होगी। तो ये कहाँ है, आर्टिकल 368 पार्ट 20 की बात यहाँ पर ये करता है, ये ध्यान रखना। आर्टिकल अड़सठ पार्ट तीन, सॉरी हाँ, आर्टिकल 368 और पार्ट 20 में ये सारी चीजें आपको देखने को मिलेगी। प्रोसीजर क्या है, तो देखो आर्टिकल अमेंडमेंट दो तरीके से होता है, एक 368 के अंदर और एक 368 के बाहर। तो पहले अंदर वाला देखते हैं और फिर बाहर वाला देखते हैं। अभी ये मत सोचना स्पेशल मेजोरिटी क्या होती है, सिंपल मेजोरिटी क्या होती है, कुछ भी ऐसा मत सोचना, ये सब मत सोचना। अभी बस इतना जान लो कि अमेंडमेंट का मतलब क्या होता है, चेंज, बस सिंपल।
सिंपल, और कुछ नहीं। तो यहाँ पर क्या है, the procedure for the amendment, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होता है कि जो अमेंडमेंट होता है of the constitution can be initiated only by the introduction और will purpose either house of the parliament not in the state legislature. तो हमेशा ध्यान रखना, पहला ये बोल दिया गया है कि अमेंडमेंट जो है वो कहाँ होता है, तो वो सेंटर लेवल पर होता है, गवर्नमेंट में होता है। अब ये दोनों के द्वारा लाया जा सकता है, मिनिस्टर के द्वारा भी और प्राइवेट मेंबर के द्वारा भी। प्राइवेट मेंबर बोलने का क्या मतलब, जो प्राइवेट नौकरी करता है वो नहीं, प्राइवेट मेंबर बोलने का मतलब कि ऐसे एमपीज जिनकी सरकार, जो पावर, जो मिनिस्टर नहीं है, है ना, वही है। अब अगर आर्टिकल 368 से आपको बिल को पास करना है तो आपको स्पेशल मेजोरिटी चाहिए, और ये स्पेशल मेजोरिटी क्या होती है, majority of total membership of the house and a majority of two third. मान के चलो, मान के चलो कि जितनी सीट्स हैं उसका 50% प्लस 1, ये होता है क्या, टोटल मेंबरशिप। टू थर्ड, तो टू थर्ड बाय जितनी सीट है plus one into seats plus one, ठीक है। ये इफ ये, ये जो टू थर्ड वाला केस है ये दो तरीके से होता है, एक इफेक्टिव मेजोरिटी में, एक स्पेशल मेजोरिटी में। तो टू थर्ड और जितनी सीटें हैं वो इफेक्टिव में आता है, और स्पेशल में कौन सा आता है, तो हाफ फिफ्टी परसेंट, फिफ्टी, फिफ्टी, एक मिनट, हाँ, fifty percent plus one plus two by third, वहां पर मान के चलो कि चार लोग मौजूद हैं तो इंटू फोर प्लस वन, जितने लोग मौजूद हैं उनकी बात वहां पर होगी। अब यहां पर क्या है कि ज्वाइंट सिटिंग का कोई प्रोविजन नहीं है। जैसे प्रेसिडेंट कहता है ना कि भाई ज्वाइंट सिटिंग कर लो, ज्वाइंट सिटिंग कहने का मतलब मान लो कि कुछ गड़बड़ी हो गई, अ, कुछ लोग कह रहे हैं नहीं होगा, कुछ लोग डेड अमेंडमेंट हो रहा है, कुछ लोग मना कर रहे हैं, कुछ लोग कह रहे हैं नहीं होगा भाई, कुछ लोग कह रहे हैं कि होगा भाई। अब इसके लिए ज्वाइंट सिटिंग बुलाई जाती है कोई बिल पास करने के लिए, लेकिन अमेंडमेंट बिल के लिए ज्वाइंट सिटिंग नहीं बुलाई जाती। क्यों नहीं बुलाई जाती? अगर कोई सरकार है वो अमेंडमेंट पास ही नहीं करवा पा रही है तो वो सरकार कैसी फिर, है ना, वो सरकार कैसी है। तो यहाँ पर ये, और अगर ऐसा कोई आप कुछ विधेयक पास कर रहे हो जिससे स्टेट को इफेक्ट या इंपैक्ट हो रहा है तो 50% प्लस 1 आपको स्टेट से भी लेना पड़ेगा, है ना। 50% प्लस 1 आपको कहां से, आपको स्टेट से भी लेना पड़ेगा। उसके बाद क्या है, if the bill seeks to amend the federal provisions of the constitution, if the bill seeks to amend the federal provision of the constitution, it must also be ratified by the legislature of half of the state by a simple majority. तो यहाँ पर यही बात अभी मैंने आपको यहाँ पर बोली, अ, बोली है यहाँ पर। उसके बाद क्या होता है कि अगर ये दोनों हाउसेस से ये बिल पास हो जाता है तो प्रेसिडेंट का असेंट चाहिए होता है यहाँ पर। अब वो भी तीन तरीके से इसको कर सकता है, इसको रोक सकता है, इसको असेंट दे सकता है, इसको रिकंसिडरेशन के लिए भेज सकता है। ये तीन तरीके यहाँ पर आपको लिखा हुआ है। जब उसका असेंट मिल जाता है तो वही एक्ट बन जाता है। अब यहाँ पर सिंपल मेजोरिटी क्या होती है, तो सिंपल मेजोरिटी वाला, सिंपल मेजोरिटी से अगर कुछ भी पास होता है, ठीक है ना, जैसे अमेंडमेंट जो होता है वो बेसिकली दो तरीके का होता है। स्पेशल मेजोरिटी हमने देख लिया, ठीक है, और special majority with respect to half of the state भी हमने देख लिया। अब यहाँ पर क्या है कि ये जो अमेंडमेंट है ये क्या है, ये सिंपल मेजोरिटी से है। सिंपल मेजोरिटी वाला 368 के बाहर होता है, उसको आप आर्टिकल 368 से नहीं करते, वो 368 के बाहर होता है। इसमें क्या होता है, 50% की बात यहाँ पर होती है, जितने लोग हैं उसका 50% ही यहाँ पर मान्य होता है। अब यहाँ पर देखो क्या होता है, ये कितने तरह के अमेंडमेंट है वो यहाँ पे बताया गया। इफेक्टिव मेजोरिटी यहाँ नहीं बताई है, जो मैंने आपको वहां बताया था, जाने दो, रिवीजन सीरीज है तो उतना ध्यान नहीं देंगे यहाँ पर। अब यहाँ पर सिंपल मेजोरिटी की बात हो रही है, तो सिंपल मेजोरिटी से कौन-कौन से क्या-क्या किया जा सकता है, तो नए स्टेट को एस्टेब्लिश किया जा सकता है सिंपल मेजोरिटी से, स्टेट की बाउंड्री बनाई जा सकती है सिंपल मेजोरिटी से, अबॉलिशन किया जा सकता है किसका, लेजिस्लेटिव काउंसिल का स्टेट से। सेकंड शेड्यूल की बात हो रही है, कोरम की बात हो रही है, सैलरीज एंड अलाउंसेस की बात हो रही है, रूल्स ऑफ प्रोसीजर की बात हो रही है, प्रिविलेजेस की बात हो रही है, इंग्लिश लैंग्वेज की बात हो रही है, और, अ, नंबर ऑफ प्यून जजेस, ठीक है, उसकी बात, प्रोनाउंसिएशन पता नहीं यार क्या है ये, पूसीने पता नहीं पसीने क्या है ये, प्यून जजेस इसको बोला जाता है। इसका क्या मतलब होता है, जो नॉर्मल जजेस आप देख रहे हो ना, ठीक है, तो एक, एक होता है आपका चीफ, एक होते हैं आपके चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया, ठीक है, एक होते हैं चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया, और एक उनको सपोर्टिंग जजेस होते हैं जो बेंच में बैठते हैं, तो ये उसकी बात कर रहा है। उसके बाद क्या है, conferment of more jurisdiction on the Supreme Court, ठीक है, इसको ये सब simple majority, official language simple majority, citizenship simple majority, union territory fifth six schedule और पार्लियामेंट का इलेक्शन भी। अब यहाँ पर जब आप पूरे 18 पॉइंट्स को देखोगे तो आपको ये पता चलेगा कि ये जो 18 पॉइंट्स हैं इसमें कहीं ना कहीं सेंटर फ्लेक्सिबिलिटी चाहता है। ये काफी इंपॉर्टेंट मुद्दे हैं और जो सेंटर के पावर को शो करता है, जैसे स्टेट को बनाना, स्टेट का बाउंड्री निर्धारित, स्टेट की बाउंड्री निर्धारित करना, ये सब चीजें जो क्या है ये करता है, ये कौन, ये स्टेट करना चाहता है, ये सॉरी ये सेंटर को बहुत ऊपर लेकर के जाता है। तो ये जो बेसिक जो चीजें बन रही है यहाँ पे बैठ रही है, वो क्या शो कर रही है, ये सेंटर अपने पावर को होल्ड करके रखता है। स्पेशल मेजोरिटी की बात करें तो यहाँ पर क्या है, fundamental right, DPSP, all other provision which are not covered in first and third category. Third category ये है जहां पर स्टेट का इफेक्ट इंपैक्ट हो रहा है। यहाँ पर देखो प्रेसिडेंट अगर आप पढ़ोगे आगे चल के वोटिंग के बारे में तो यहाँ पर स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली के इलेक्टेड मेंबर भी वोट कर रहे हैं, तो स्टेट इफेक्टेड होता है प्रेसिडेंट से, इसलिए प्रेसिडेंट के टाइम पर भी स्टेट का वो लिया जाता है, मान्य लिया जाता है। उसके बाद यूनियन, जहां जहां पर आपको देखो स्टेट लगता हुआ दिख रहा होगा वहां पर ये सारा सब कुछ आपका आ जाएगा। क्रिटिसिज्म की बात करें तो क्रिटिसिज्म में ज्यादा कुछ नहीं है। यहाँ पर क्या है कि बहुत, अ, ज्यादा जो चीजें हैं वो बहुत ज्यादा वेस्टेड हैं पार्लियामेंट में एज कंपेयर टू स्टेट वाला, बैलेंस नहीं है, वैसी बातें यहाँ पर की जा रही है। दूसरा यहाँ पर क्या है कि जो अमेंडमेंट का इनिशिएशन है वो स्टेट लेजिस्लेटिव काउंसिल में नहीं हो, हो सकता है, वो हमेशा पार्लियामेंट में ही होगा। तो मतलब, अ, अ, ऐसा ही है मतलब। और दूसरी चीज क्या है कि लेजिस्लेटिव काउंसिल का जो बनाना है, बिगाड़ना है, वो सब पार्लियामेंट के हाथ में रहता है। ज्वाइंट सिटिंग की बात यहाँ पर नहीं हुई है, तो ये सब, ये सब सारी बातें यहाँ पर है। और बी आर अंबेडकर का यहाँ पर ऑब्जर्वेशन है कि जो असेंबली है वो refrain, the, the assembly has not only refrained from putting a seal of finality and infallibility upon this constitution by denying the people right to amend constitution in Canada. और ये सब भी बोला जा रहा है कि जो बहुत ही विजनरी कॉन्स्टिट्यूशन है और जिस तरीके से रिजिडिटी है, ठीक है, जिस तरीके से रिजिडिटी है अमेरिका में, कनाडा में, वो रिजिडिटी हमारे यहाँ पर नहीं है। तो इन सब चीजों को ध्यान रखना। मिलते हैं अगले वीडियो में। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करो, सब्सक्राइब करो, शेयर करो, शेयर जरूर करो और कमेंट भी करो कि आपने क्या सीखा क्या नहीं, कुछ क्वेश्चन पूछें उसका जवाब दो, और फिर अब जो आप पढ़ रहे हो आप उसको भी वहां पर लिखो। कम्युनिकेशन का वही एक जरिया है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, धन्यवाद।